नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कोई भाव जो है उनमें क्या-क्या फल होते हैं। फिर मैंने आपको कुछ ग्रहों के बारे में बताया। इसकी वीडियो में हम बात करेंगे ग्रह कौन-कौन शत्रु और कौन मित्र है। कुंडली में जब हम ग्रहों के प्र-, स्वभाव को समझेंगे तो उससे पहले हमें यह समझना होगा कि कौन शत्रु है और कौन मित्र। शत्रु जब साथ बैठते हैं तो युद्ध शुरू हो जाता है, एक झगड़ा शुरू हो जाता है, ये हम स्वभावतः देखते हैं। जबकि दो मित्र आपस में इकट्ठे होकर बैठे हैं तो उस स्थान का भी लाभ होगा जहां मित्र बैठेंगे और उनका आपस में भी लाभ होगा। हम आमतौर पर व्यवहार में भी ऐसा देखते हैं कि दो लोग जो मित्र हैं एक दूसरे के, यदि वो इकट्ठे हो जाते हैं तो मित्र आपस में एक दूसरे के साथ बैठकर एक दूसरे की उन्नति का कारण बनते हैं। जबकि दो शत्रु इकट्ठे हो जाएं तो वह जिस जगह बैठते हैं उस भ-, जगह का नुकसान कर देते हैं, साथ-साथ वो आपसी जो सामंजस्य है उसको बिगाड़ देते हैं और वो उस भाव का और एक दूसरे की भी हानि करते हैं। ऐसा ही कुंडली में ग्रहों के साथ होता है। जब कुंडली में दो शत्रु ग्रह इकट्ठे हो जाएं तो दोनों एक दूसरे को हानि पहुंचाते हैं और जिस भाव में बैठे हैं उस भाव को भी हानि हो जाती है। तो जब, अ, कोई शत्रु लड़ रहे हों तो आसपास की वस्तुओं को नुकसान होना तो बिल्कुल निश्चित है, तो उस स्थान को भी नुकसान होता है और उन ग्रहों को दोनों को नुकसान होता है जो शत्रु आपस में इकट्ठे हो जाएं। अगर मित्र बहुत सारे इकट्ठे हो जाएं तो बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो इस, अ, प्रक्रिया को समझने के लिए कुंडली में कैसे होगा, कौन से मित्र हैं कौन से शत्रु हैं, ये हमें ग्रहों के हिसाब से समझना होगा। तो प्रत्येक ग्रह के साथ हमें इस सामंजस्य को बिठाना पड़ेगा। अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले सूर्य को देख लेते हैं। कुंडली में सूर्य जो है, सूर्य का मित्र कौन है? अब ध्यान देखिए, सूर्य देवता है और देवतुल्य ग्रहों के साथ प्रेम करता है। तो सूर्य चंद्रमा, मंगल और गुरु, इन दोनों का परम मित्र है, बहुत गहरा मित्र है। चंद्रमा, मंगल और गुरु ये देवग्रह हैं, तो इनका वो मित्र है। बुध जो है वो थोड़ा मिश्रित स्वभाव का है, एक बाल स्वभाव का ग्रह है जो शत्रु, देव और आसुरी दोनों गुण रखता है। तो इसीलिए सूर्य का बुध के साथ सम स्वभाव है, ना बहुत अच्छा ना ही बहुत बुरा। शुक्र और शनि ये दोनों सूर्य के शत्रु हैं। तो आपने जब कुंडली देखनी है और कुंडली में सूर्य के साथ कौन बैठा है, सबसे पहले इस बात पर विचार करना है कि वो मित्र हैं या शत्रु। वो तभी योग को बल दे पाएंगे। किसी भी स्थान पर यदि दो शत्रु इकट्ठे हो जाएं तो वो स्थान को हानि पहुंचाएंगे।
तो ये बात हमें बहुत ध्यान से क्लियरली माइंड में रखनी है कि शत्रु इकट्ठे होंगे तो हानि, मित्र इकट्ठे होंगे तो लाभ, सम इकट्ठा हो जाएगा तो उससे कोई हानि नहीं। मतलब आप समझिए कि अगर सूर्य बुध के साथ बैठा है तो इससे कोई खास समस्या पैदा नहीं होगी, लेकिन सूर्य यदि चंद्रमा, मंगल और गुरु के साथ बैठा है तो ये बहुत अच्छा है। लेकिन सूर्य यदि शनि के साथ बैठा है तो शनि को भी हानि होगी और सूर्य को भी हानि होगी, तो दोनों के फल में थोड़ी सामंजस्य के साथ कमी आ जाएगी। वो सामंजस्य आपको दिमाग में बिठाना होगा, तब आप बेहतर फल कर पाएंगे। अब यदि हम देखते हैं चंद्रमा के बारे में, चंद्रमा का बुध सूर्य दोनों परम मित्र हैं। बुध यहाँ आश्चर्यजनक रूप से स्थिति में है कि चंद्रमा बुध को मित्र मानता है, हालांकि बुध ऐसा नहीं मानता, लेकिन चंद्रमा बुध को मित्र मानता है। उसकी वजह है चंद्रमा को इंदु पुत्र कहा जाता है। इस बात को समझाने के लिए कहानियों में चंद्रमा को, बुध को चंद्रमा का पुत्र कहा गया है, संतान कहा गया है। जैसे सूर्य और शनि संतान है, लेकिन सूर्य शनि से शत्रुता करता है, हालांकि चंद्रमा बुध जो है बुध को परम मित्र मानता है। तो चंद्रमा का सूर्य और बुध ये दो मित्र हैं। चंद्रमा का मंगल, गुरु, शुक्र और शनि, सिर्फ सूर्य और बुध को छोड़कर बाकी सभी ग्रहों से चंद्रमा समभाव रखता है। यहां मैंने सात ही ग्रहों की बात की है क्योंकि नैसर्गिक मित्रता इसको बोलते हैं। नैसर्गिक मतलब स्थायी मित्रता, जिसमें चेंज आमतौर पर नहीं आता है। स्थान परिस्थिति के अनुसार थोड़ा बहुत बदलाव इसमें हो सकता है, लेकिन ग्रहों की नैसर्गिक मित्रता है। नैसर्गिक मतलब जो स्थिर होती है, सदैव ऐसा ही होता है। चंद्रमा, बुध और सूर्य इनको परम मित्र मानता, अपना मित्र मानता है। मंगल, गुरु, शुक्र और शनि इनको ये समभाव रखता है, ना इनसे शत्रुता करता है, ना ही इनसे मित्रता करता है। लेकिन फिर भी चंद्रमा राहु और केतु को शत्रु मानता है, ये बात हमें यहाँ ध्यान देनी होगी। सूर्य भी राहु और केतु को शत्रु मानता है, चंद्रमा भी राहु और केतु को शत्रु मानता है। ये आसुरी ग्रह है, इसलिए देवता और आसुरों की शत्रुता है। अगर हम मंगल की बात करें तो मंगल में सूर्य, चंद्र, गुरु, इन्हीं तीनों देवग्रहों को मंगल भी अपना मित्र मानता है। शुक्र और शनि इनमें आसुरी गुण प्रधान है, इसलिए इन्हें सम समझता है, न तो इन्हें बहुत शत्रुता रखता, ना ही इनसे बहुत मित्रता रखता। लेकिन बुध जो है, क्योंकि मंगल जो है वो उष्ण प्रकृति का है, काफ़ी गर्म प्रकृति का है और लाल रंग वाला ग्रह है, लेकिन बुध जो है वो हरे रंग का और शीत प्रकृति का है, तो इनकी प्रकृति आपस में मेल नहीं खाती है और दोनों की ग्रहिक प्रकृति भी आपस में मेल नहीं खाती। ये बच्चे जैसा है, ये बहुत मैच्योर है, ये योद्धा है, ये डरपोक है थोड़ा, आ, इस तरह से ये सेनापति है और ये एक छोटे बच्चे की तरह व्यवहार करता है। तो इस कारण से दोनों में परस्पर शत्रुता है भयंकर वाली। तो मंगल और बुध जो है ये परस्पर शत्रु हैं, आपस में सदैव शत्रु होते हैं। मंगल बुध कुंडली में कहीं भी बैठ जाएं तो वहाँ समस्या ही होगी, कभी बहुत अच्छा स्थिति इनमें देखी नहीं जाती, दोनों इकट्ठे बैठकर अच्छा फल कभी नहीं देंगे।
अगर हम बुध की बात करते हैं तो बुध सूर्य और शुक्र को परम मित्र मानता है, दोनों को, सूर्य को भी और शुक्र को भी, इनके साथ बहुत अच्छी मित्रता रखता है। जबकि मंगल, गुरु और शनि के साथ सम व्यवहार करता है बुध, उस पर ज़्यादा असर नहीं पड़ता है, यानी कि दोनों का साथ सम व्यवहार करता है। हालांकि फिर भी मैं ये मानता हूँ मंगल और बुध की एकत्य, इनका इकट्ठे होना कहीं भी अच्छा तो है नहीं। लेकिन अब इससे फर्क क्या पड़ेगा? मंगल ने बुध को अपने सम की श्रेणी में रखा है, यानी कि मंगल अगर बुध को कहीं देख रहा है बैठकर तो ये शुभ श्रेणी में रखेगा इसको, इससे इसको बहुत बुरा असर नहीं पड़ेगा। बुध का चंद्रमा जो है वो परम शत्रु है। अब यहां एकदम अजीब मामला है, चंद्रमा <coughs> बुध को अपना मित्र मानता है, लेकिन बुध चंद्रमा को अपना परम शत्रु मानता है। अब जब भी चंद्रमा और बुध इकट्ठे होंगे तो चंद्रमा को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चंद्रमा का मित्र आ गया है तो चंद्रमा को उससे लाभ होगा, लेकिन बुध को इससे हानि हो जाएगी क्योंकि बुध चंद्रमा को शत्रु मानता है। तो बुध का ही आप देखेंगे तो उसकी प्रकृति बदल जाएगी, उसका गुण बदल जाएंगे, उसकी प्रकृति को हानि होगी, चंद्रमा को इससे लाभ हो जाएगा, उल्टा होगा यहाँ पर। अगर हम गुरु की बात करते हैं, बृहस्पति, तो बृहस्पति का सूर्य, चंद्र, मंगल ये तीनों देवग्रह मित्र हैं इसके। शनि समस्थिति में है, ना तो इसको ये अच्छा मानता है ना इसको बुरा मानता है। और शनि मतलब समस्थिति में रखता है इसको, और बुध और शुक्र को गुरु अपना शत्रु समझता है, तो इनके साथ वो शत्रु की तरह व्यवहार करता है। शुक्र की अगर बात करते हैं तो बुध और शनि ये दोनों इसके परम मित्र हैं। शुक्र के मंगल और गुरु ये समस्थिति में रहते हैं, ना तो ये मित्रता रखते हैं ना ये शत्रुता रखते हैं। और शुक्र के सूर्य और चंद्रमा दोनों ही देवग्रह शत्रु हैं। शनि की अगर बात करते हैं तो बुध शुक्र दोनों आसुरी प्रकृति वाले ग्रहों को मित्र मानता है, गुरु के साथ समव्यवहार करता है, और तीनों देव प्रकृति वाले सूर्य चंद्र मंगल तीनों देव प्रकृति वाले ग्रहों को अपना शत्रु समझता है शनि। अगर हम राहु की बात करें तो राहु सभी आसुरी प्रकृति वाले ग्रहों को अपना मित्र समझता है। शुक्र, शनि और बुध दोनों ही मित्र प्रकृति को रखते हैं, और राहु जो है गुरु को सम समझता है और सभी देवताओं को अपना शत्रु मानता है, देव स्थिति वाले सभी ग्रहों को अपना शत्रु समझता है। अगर हम केतु की बात करते हैं तो केतु बुध और गुरु इनको अपना मित्र समझता है, दोनों को ही, और मंगल, राहु और शुक्र इनको सम व्यवहार करता है इनके साथ, जबकि सूर्य, चंद्र और शनि के साथ ये शत्रुवत व्यवहार रखता है। तो केतु का व्यवहार थोड़ा सा अलग है, देव और देवों के साथ और समझिए कि असुरों के साथ भी व्यवहार बिल्कुल भिन्न तरीके से कर रहा है। आसुरी ग्रहों के साथ भी बुरा व्यवहार कर रहा है, देव ग्रहों के साथ भी अच्छा व्यवहार दिखा रहा है कुछ के साथ। तो ये बिल्कुल अलग प्रकृति का है, इसीलिए इसे विचित्र कहा गया है। केतु को इसका रंग भी विचित्र कहा गया है कि विचित्र प्रकृति का ग्रह है, तो विचित्र रंग का है, विचित्र प्रकार का है, विचित्र स्वभाव का है। तो ये बिल्कुल अलग तरह का व्यवहार दिखाता है। कारण इसके पास बुद्धि नहीं है, बुद्धि राहु के पास है। केतु के पास केवल निचला शरीर दिखाया गया है। इसका इंगित यही करता है कि केतु बिल्कुल भिन्न तरह से व्यवहार करता है, जिसके साथ बैठता है वैसा साहचर्य से फल दे देता है। राहु और केतु का कोई भी स्थायी मित्र शत्रु नहीं माना जाता है। राहु को साहचर्य से फल देने वाला माना गया, मतलब जिसके साथ बैठ जाए वैसा ही फल दे देगा। तो ये बिल्कुल अलग तरह के ग्रह हैं, इनको समझने के लिए बिल्कुल अलग से वीडियो बनाएंगे, लेकिन फिलहाल समझें एक बात। आप यहाँ गुरु की अगर हम बात करते हैं, आपको विशेष रूप से गुरु पर ध्यान देना है, तो गुरु को अगर समझेंगे तो गुरु को कोई भी शत्रु नहीं मानता। ये इसी विचार के साथ है कि आचार्य गुरु को कोई अपना शत्रु नहीं मानता, क्योंकि जब भी आचार्य किसी के साथ बैठता है तो उसके लिए तो लाभकारी ही होता है। तो हर व्यक्ति गुरु के सानिध्य में बैठकर प्रसन्न होता है। इसी प्रकार से ग्रहों में व्यवहार है, क्योंकि गुरु देवगुरु है और ये विशिष्ट रूप से गुरु पद रखता है, इसलिए इसका नाम ही गुरु रखा गया है। हालांकि बृहस्पति इसका नाम है, लेकिन गुरु ही कहा जाता है इसको सम्मान की दृष्टि से। तो इसी कारण से कोई भी ग्रह गुरु के साथ बैठ जाए उसका ग्रह का तो लाभ ही होगा। गुरु को उससे हानि या लाभ अलग-अलग हो सकता है, लेकिन उस ग्रह का तो लाभ ही होगा। ये प्रकृति आपको बिल्कुल दिमाग में रखते हुए बृहस्पति को आसानी से फलादेश कर सकते हैं। ग्रहों की मित्रता और शत्रुता को आपको दिमाग में रखना है हर उस स्थिति में जहां हम योग, बल, बल और ग्रहों के फलादेश की बात करेंगे तो हम मित्रों से बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। आपको इसे सामाजिक दृष्टि से समझने की जरूरत है कि दो मित्र इकट्ठे हों तो वो अपना ज़्यादा अच्छा फल दे पाएंगे, जबकि दो शत्रु इकट्ठे हो जाएं तो वो एक दूसरे की हानि करेंगे। ये तो ग्रहों की नैसर्गिक मित्रता है। कुंडली में पंचधा मित्रता मानी जाती है, पांच प्रकार की मित्रता मानी जाती है। एक होते हैं परम मित्र और एक होते हैं मित्र, फिर होते हैं सम, फिर होते हैं शत्रु और फिर होते हैं परम शत्रु। इस प्रकार से ग्रहों की पांच प्रकार की शत्रुता देखी गई है। नैसर्गिक मित्रता के आधार पर, इस नैसर्गिक मित्रता के आधार पर तात्कालिक शत्रुता, यानी कि अभी मौके पर हम शत्रु हैं क्या, अगर बहुत मित्र हैं दो ग्रह और वो मौके पर शत्रु की तरह इकट्ठे हो गए हैं तो ऐसी स्थिति में उनकी शत्रुता बहुत ज़्यादा स्थिति में बहुत खराब शत्रुता नहीं होगी, तो वो इस मित्र की स्थिति में चले जाएंगे, सम की स्थिति में आ जाएंगे। एक शत्रु था और दोनों परम मित्र थे, परम मित्र होने पर आपस में शत्रुता आ गई तो सम स्थिति में जाएंगे, वो शत्रु फिर भी एक दूसरे को नहीं मानने को तैयार हैं।
लेकिन अगर कोई समग्रह है, जैसे कि मान लीजिए चंद्रमा और मंगल, ये दोनों एक दूसरे के सम हैं, एक दूसरे के सम है, चंद्रमा के लिए मंगल सम है, तो अगर किसी स्थिति में ये शत्रु बन जाए तो ये परम शत्रु नहीं बनेगा चंद्रमा का, तो भी ये थोड़ा ही शत्रुता रखेगा तो ये शत्रु की श्रेणी में आएंगे। इस तरह से पांच प्रकार की मित्रता हम देखते हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच। इसे प्राचीन ग्रंथों में पंचधा मैत्री, पंचधा मैत्री कहा गया है। पांच प्रकार की मित्र स्थिति होती है, परम मित्र, मित्र, सम, शत्रु और परम शत्रु। इसको देखने के लिए हमें यह देखना होता है कि कौन ग्रह कुंडली में एक ग्रह से कितनी दूरी पर बैठा है। जो साथ बैठे हैं, जो एक ग्रह आगे बैठे हैं, वो अलग-अलग व्यवहार दिखाते हैं। इसके लिए अलग से मैं पंचधा मैत्री पर आपको एक अलग से वीडियो बनाकर समझाऊंगा कैसे हमें पांच प्रकार की मित्रता को देखना है। किंतु यहां आपको अगर इसको ही आप समझ लेंगे तो आपको लगभग क्लियर हो जाएगा। बहुत विस्तार से चीज़ों को करने की बाद में ट्राई करेंगे, पहले आप एक बार बेसिक जरा समझ लें तो चीज़ें आपको आसानी से समझ आ जाएंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में हम अगले विषय पर बात करेंगे। तब तक आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।